Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Rajasthan learner hub. Friends, आज के इस वीडियो में अपन जो आरपीएससी के द्वारा RAS MAINS एग्जाम्स करवाया गया था 25 से 26 जून को, तो उसके ऑफिशियल पेपर आरपीएससी के द्वारा जारी कर दिए गए हैं। तो ये ऑफिशियल पेपर है और उसमें कौन-कौन से क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछे गए थे, तो पेपर फर्स्ट के अंदर जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उनका discussion इस वीडियो में अपन करने वाले हैं। तो दोस्तों, जो यूनिट वन है RAS MAINS का, जो पेपर फर्स्ट है, पेपर फर्स्ट में यूनिट वन के यूनिट फर्स्ट है उसके अंदर राजस्थान की History, इंडियन History और वर्ल्ड History, ये तीनों कवर होती है और ओवरऑल History पूरी कवर होती है यूनिट वन में। और यूनिट वन है 75 मार्क्स की एग्जाम्स में पूछी जाती है। और जो इसके अंदर पार्ट है, पार्ट ए में प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर 15 वर्ड में देना होता है और प्रत्येक क्वेश्चन दो अंक का निर्धारित होता है और पार्ट ए 10 मार्क्स का निर्धारित होता है। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया था, प्राचीन भारत के किन तीन ग्रंथों को प्रस्थान त्रयी कहा जाता है। एंड सेकंड क्वेश्चन है, अर्जुन की तपस्या प्रतिमा का संक्षिप्त विवरण दीजिए। थर्ड क्वेश्चन पूछा गया था, विश्व वल्लभ ग्रंथ का संक्षिप्त विवरण दीजिए। एंड फोर्थ क्वेश्चन है, डूंगरजी और जवाहर जी कौन थे। फिफ्थ क्वेश्चन पूछा गया है, 18वीं शताब्दी के यूरोपियन प्रबोधन को परिभाषित कीजिए। एंड सिक्स फ्रेंड्स, अब नेक्स्ट है जो पार्ट बी है, पार्ट बी में प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर 50 वर्ड में देना होता है और ये 25 मार्क्स का होता है। पार्ट बी प्रत्येक क्वेश्चन 5 अंक का निर्धारित होता है। क्वेश्चन नंबर 6 है, हड़प्पा स्थलों से प्राप्त कांस्य मूर्तियों पर एक लघु लेख लिखिए। क्वेश्चन नंबर 7 है, भारतेंदु हरिश्चंद्र हिंदी साहित्य में आधुनिक प्रवृत्तियों के अग्रदूत थे, विवेचना कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, मोलेला कलाकारों द्वारा टेराकोटा वस्तुओं के निर्माण में प्रयुक्त विधि का वर्णन कीजिए। एंड क्वेश्चन नंबर 9 पूछा गया है, राजस्थान के जागीरदारी क्षेत्रों में कृषक असंतोष के कारणों की विवेचना कीजिए। एंड क्वेश्चन नंबर 10 है, राष्ट्रीय एकता को सुदृढ़ करने हेतु राज्य पुनर्गठन आयोग द्वारा दिए गए सुझाव क्या थे, इनका वर्णन कीजिए। एंड फ्रेंड्स नेक्स्ट है पार्ट सी। पार्ट सी के अंदर प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर 100 वर्ड में देना होता है और प्रत्येक क्वेश्चन 10 मार्क्स का निर्धारित है। और ये जो पार्ट सी है यूनिट 1 का, ये 40 मार्क्स का है, प्रत्येक क्वेश्चन 10 इंटू 4 क्वेश्चन है तो चालीस चालीस मार्क्स। तो क्वेश्चन है, 19वीं शताब्दी का भारतीय पुनर्जागरण पश्चिम की चुनौती एवं प्रेरणा का परिणाम था, आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। जो 19वीं शताब्दी में भारतीय पुनर्जागरण था वो पश्चिम की चुनौती एवं प्रेरणा का परिणाम था, आलोचनात्मक परीक्षण करना था इसका। एंड क्वेश्चन नंबर 12 है, 20वीं शताब्दी में भारतीय क्रांतिकारी स्वतंत्रता आंदोलन के विकास की रूपरेखा प्रस्तुत कीजिए। एंड क्वेश्चन नंबर 13 है, राजस्थान के निम्नलिखित पुरातात्विक स्थलों का संक्षिप्त विवरण दीजिए, बागोर सभ्यता, कालीबंगा सभ्यता और आहड़ सभ्यता। तो फ्रेंड्स पूरा टोटल क्वेश्चन 100 वर्ड में देना होता है, तो 30 वर्ड इसके, 30 35 इसी के और 30 35 वर्ड इसके, तो तीनों को 30 30 35 35 वर्ड में एक्सप्लेनेशन करना था बागोर, कालीबंगा और आहड़ सभ्यता का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति पर द्वितीय विश्व युद्ध के प्रभावों का विवेचन कीजिए कि क्या प्रभाव रहे हैं और पर जो भी प्रभाव रहे हैं उनका विवेचन करना था। एंड नेक्स्ट है यूनिट सेकंड। यूनिट सेकंड के अंदर पार्ट ए, पार्ट ए के अंदर प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर फिफ्टीन वर्ड में और जो यूनिट सेकंड वो पैंसठ मार्क्स की है। तो पहला क्वेश्चन था दो हज़ार सत्रह अठारह में भारत में सर्वाधिक निर्यात होने वाले चार देशों के नाम घटते हुए क्रम में लिखिए। क्वेश्चन नंबर दो था राजस्थान में यंग इंटर्न कार्य कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य क्या है। क्वेश्चन नंबर थ्री राजकोषीय समेकन क्या है। एंड क्वेश्चन नंबर फोर पूछा गया था ऋणात्मक ब्याज दर क्या है। एंड क्वेश्चन नंबर फाइव है आई स्टार्ट राजस्थान का मुख्य उद्देश्य क्या है। नेक्स्ट है पार्ट बी। पार्ट बी के अंदर प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर फिफ्टी वर्ड में देना है और ये पच्चीस मार्क्स का है। प्रत्येक क्वेश्चन पाँच अंक का निर्धारित है। राजस्थान में मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन अभियान के प्रमुख बिंदुओं को लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, राज्य में स्वास्थ्य संकेतकों में सुधार हेतु राजस्थान सरकार द्वारा उठाए गए छह प्रमुख कदमों के नाम बताइए। क्वेश्चन नंबर एट है भारत सरकार की भारतमाला परियोजना से आप क्या समझते हैं। एंड क्वेश्चन नंबर नाइन था भारत में उर्वरक अनुदानों के लिए प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण व्यवस्था क्या है। क्वेश्चन नंबर टेन है स्वचालित मार्ग तथा सरकारी मार्ग जिसके द्वारा भारत प्रत्यक्ष विदेशी निवेश प्राप्त करता है, इसको समझाइए। एंड क्वेश्चन नंबर इलेवन है, क्वेश्चन नंबर इलेवन था भारत में आधारभूत ढांचे में निवेश की समस्याओं तथा भविष्य की आवश्यकताओं पर लेख लिखिए। तो फ्रेंड्स ये था पार्ट सी के अंदर सौ वर्ड में इसका आंसर देना है हंड्रेड वर्ड्स में। प्रत्येक क्वेश्चन दस अंक का और पार्ट सी तीस मार्क्स का है, तो उसका उसका है ये क्वेश्चन नंबर इलेवन, भारत में आधारभूत ढांचे में निवेश की समस्याओं तथा भविष्य की आवश्यकताओं पर लेख लिखिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है व्यावसायिक सुगमता के लिए विश्व बैंक द्वारा निर्धारित घटक बतलाइए। भारत की व्यवसाय सुगमता में रैंक बढ़ने हेतु कौन से घटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स नेक्स्ट है यूनिट थर्ड। यूनिट थर्ड के अंदर तीन सेक्शन है, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। सेक्शन ए में है समाजशास्त्र, सेक्शन बी में है प्रबंधन मैनेजमेंट और सेक्शन थर्ड में है Accounting and Auditing. तो सेक्शन ए में समाजशास्त्र के क्वेश्चन देख लेते हैं, ये बीस मार्क्स के। तो दो, दोस्तों जो तीनों सेक्शन वो बीस बीस मार्क्स के हैं, टोटल साठ मार्क्स की यूनिट थर्ड है। तो उसमें से पार्ट ए है, पार्ट ए में प्रत्येक क्वेश्चन फिफ्टीन वर्ड में देने का आंसर होता है इसमें और दो मार्क्स का निर्धारित होता है। तो क्वेश्चन एक, क्वेश्चन नंबर वन, असंस्कृतिकरण क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सीमांतोन्नयन संस्कार क्या है। एंड क्वेश्चन नंबर थर्ड है जाति एक अंतर्वाही अंतर्विवाही समूह है कैसे, caste is an endogamous group how, बताना था इसका फिफ्टीन वर्ड में आंसर देना था। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है सामाजिक विचारधारा क्या है।
एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, सागड़ी प्रथा निषेध अधिनियम क्या है? जो सागड़ी प्रथा निषेध अधिनियम है वह क्या है? नेक्स्ट है पार्ट बी। पार्ट बी के अंदर प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर फिफ्टी वर्ड में देना है और ये दस मार्क्स का है पार्ट बी। क्वेश्चन है लौकिकीकरण ने धर्म में क्या परिवर्तन किए? जो लौकिकीकरण है उन्होंने उसमें धर्म में क्या परिवर्तन हुए और उसका एक्सप्लेनेशन करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, राजस्थान की जनजातियों की समस्याओं के समाधान हेतु संवैधानिक प्रयास बताइए। तो फ्रेंड्स ये था सेक्शन बी ए। अब यूनिट थर्ड का सेक्शन बी देखते हैं, मैनेजमेंट। मैनेजमेंट के क्वेश्चंस इस सेक्शन में देखेंगे, यह भी बीस मार्क्स का है। सबसे पहले पार्ट ए, क्वेश्चन नंबर एक है निर्देशन की एकता का सिद्धांत क्या है। क्वेश्चन नंबर दो है अनौपचारिक संगठन से आप क्या समझते हैं। और क्वेश्चन नंबर थर्ड है संधारणीय विपणन विचार को संक्षेप में समझाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है अल्पकालीन वित्त, जो अल्पकालीन वित्त है उसके उपकरण के रूप में व्यापारिक पेपर क्या है, व्यापारिक पेपर के बारे में एक्सप्लेन करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, संचार में अर्थपूर्ण बाधाओं से आप क्या समझते हैं। नेक्स्ट है पार्ट बी। पार्ट बी के अंदर फिफ्टी वर्ड में आंसर देना होता है और ये दस मार्क्स का निर्धारित है। क्वेश्चन है अभिप्रेरण के द्विकारक सिद्धांत को समझाइए। क्वेश्चन नंबर सेवन है संपदा को अधिकतम करने की अवधारणा को समझाइए। नेक्स्ट यूनिट है यूनिट थर्ड का सेक्शन सी। तो जो सेक्शन सी है, सेक्शन ए और सेक्शन बी हो चुके हैं, यूनिट थर्ड के अंदर सेक्शन सी भी बीस मार्क्स का है। और पार्ट ए इसमें सबसे पहले देखते हैं फिफ्टीन वर्ड में आंसर देना है। कुशलता अंकेषण को परिभाषित कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है वित्तीय विवरण पत्रों के विश्लेषण के संदर्भ में अनुपात विश्लेषण क्या है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है बजटन से आप क्या समझते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है सामाजिक अंकेषण क्या है। और क्वेश्चन नंबर फाइव कोष प्रवाह विश्लेषण तकनीक क्या है। और नेक्स्ट है पार्ट बी। पार्ट बी के अंदर शून्य आधार बजटन पर टिप्पणी लिखी है, यह था क्वेश्चन नंबर सिक्स। और क्वेश्चन नंबर सेवन है कार्यशील पूंजी का परिचालन चक्रण अवधारणा क्या है। तो कार्यशील पूंजी के परिचालन चक्रण अवधारणा क्या है, पचास शब्द में आंसर देना था फिफ्टी वर्ड में। तो फ्रेंड्स ये था आरपीएससी के द्वारा पूछा गया पेपर फर्स्ट। और आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप अपना सुझाव जरूर दें। ओके फ्रेंड्स, जय हिंद, वंदे मातरम।